Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे भारत से आई crypto के ऊपर में न्यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, चलो फटाफट से पहुंचते हैं न्यूज़ पर और जल्दी से इसे कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर सबसे पहले बात करें हम लोग इस न्यूज़ के हेडिंग के बारे में, तो यहाँ पर लिखा है कि इंडियन रेगुलेटर जो SEBI है उन्होंने प्रपोज किया है बैनिंग पब्लिक फिगर्स को फ्रॉम इंडोर्सिंग crypto प्रोडक्ट्स। तो फ्रेंड्स कहने का मतलब है कि जो इंडियन रेगुलेटर आपको SEBI है वो प्रपोज किया है, तो किसे प्रपोज किया होगा, तो फाइनेंस मिनिस्टर के पास या फिर इंडियन पार्लियामेंट में प्रपोज किया होगा। और यहाँ पे प्रपोजल ये है कि जो पब्लिक फिगर्स हैं, मतलब कि पब्लिक फिगर्स मतलब आप मान लो उन तरह के लोग सेलिब्रिटीज जिनको कि फैन फॉलोइंग जिनके पास है, तो उनको हम बैन कर दिया जाए ताकि वो जो crypto प्रोडक्ट्स के जो इंडोर्सिंग है, मतलब कि एक तरह से एडवर्टीजमेंट मान लो, उसके तौर पे बैन किया जाए उनको। तो ये जो है SEBI ने ऐसा प्रपोजल डाला है, जो कि हेडिंग से यहाँ पर बात समझ में आ रही है। तो चलो फ्रेंड्स अब आएंगे थोड़ा नीचे और बात करेंगे इस रिपोर्ट के ऊपर में, पूरी फुल डिटेल्स में बात करेंगे, पूरा का पूरा रिपोर्ट पढ़ेंगे और समझेंगे। तो चलो फ्रेंड्स सबसे पहले अब शुरू करते हैं यहाँ पर जो डिटेल्स प्रोवाइड की गई है। SEBI के बारे में भी अगर आपको नहीं पता तो यहाँ पर उसका बताया गया है फुल फॉर्म, और ज़्यादा कुछ नहीं कि securities and exchange board of India जो है, जिसे हम लोग SEBI कहते हैं, कथित तौर पर ऐसा इन्होंने प्रपोज किया है कि crypto फिगर सॉरी जो पब्लिक फिगर्स हैं उनको बैन कर दिया जाए। और इसमें किसको किसको इन्होंने इंक्लूड कर कर बोला, तो इंक्लूडिंग सेलिब्रिटीज, मतलब कि आप जो है मूवी वगैरह के जो सेलिब्रिटीज है उन्हें आप समझ सकते हो, स्पोर्ट्स मैन जो है, स्पोर्ट्स जो पर्सनस होते हैं वो सेलिब्रिटी, उन्हें आप देख लो। इन दोनों का यहाँ पे खुलकर इन्होंने जिक्र किया है कि इन सभी लोगों को क्या करना चाहिए, तो इन पब्लिक फिगर को हम लोगों को बैन करना चाहिए। किस तौर पे, ताकि ये जो इंडोर्सिंग crypto प्रोडक्ट्स, मतलब जो समर्थन एक तरह से ये करते हैं crypto प्रोडक्ट्स का एडवर्टाइजमेंट करके, एडवर्टाइजिंग करके, मतलब प्रचार प्रसार करके, उससे इनको रोका जाए, उससे इनको बैन किया जाए। अब यहाँ पर देखो तो the regulator also propose that public figures be held liable for any law violations when promoting crypto products. यहाँ पर कहा जा रहा है रेगुलेटर के द्वारा कि जो पब्लिक फिगर्स हैं उनको लाइबल होना चाहिए जो भी लॉ वायलेशंस हैं उनके रिगार्डिंग में crypto प्रोडक्ट्स को प्रमोट करते हुए। मतलब कि जैसे कि इनका कहने का मतलब कि crypto अभी India में आपको पता है लीगल नहीं है, इलीगल नहीं है, मतलब बहुत सारी की चीज़ है, बहुत सारी की टर्म्स कंडीशंस है। इनका कहना मतलब बहुत ज़्यादा रिस्की है। तो जो भी लॉ है, जो कि लॉ एक वायलेशंस हो सकते हैं, तो उन सभी को मद्देनज़र रखते हुए, उन सभी को दिमाग में रखते हुए सब कुछ उसके हिसाब से मतलब इसको एक तरह से वायलेट ना किया जाए और तब जाके वो प्रमोट करे crypto प्रोडक्ट को। इस तरह से प्रपोजल पूरा इन्होंने पेश किया है। तो चलो फ्रेंड्स अब इतना बात तो हो गया, अब आते हैं कंप्लीट विवरण पे, नीचे आएंगे, बहुत सी चीज़ें निकल कर आएंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो तो जो SEBI है कंट्री की आपको securities and commodity market regulator है SEBI, इसने प्रपोज किया ताकि पब्लिक फिगर्स और सेलिब्रिटीज स्पोर्ट्समैन जो इसमें इंक्लूड है उनको प्रोहिबिट किया जाए, मतलब कि एक तरह से बैन किया जाए, रोका जाए crypto एडवर्टीजमेंट को लेकर, crypto प्रोडक्ट्स को लेकर बिजनेस लाइन रिपोर्टेड। अब देखो यहाँ पर लिखा जा रहा है कि ये रिपोर्ट जो आ रही है ये है कि business line last week reported. साथ ही साथ अब यहाँ पे है कि the regulator proposed requiring advertisers to disclose possible law violations. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो प्रपोज्ड रिक्वायरिंग एडवर्टाइजर्स होंगे उनको ये डिस्क्लोज करना होगा पब्लिक लॉ वायलेशंस को। तो फ्रेंड्स अब आएंगे नीचे, अब यहाँ पे पार्लियामेंट वगैरह का एंट्री होता है तो यहाँ पर देखो कि SEBI ने रिसेंटली अपना जो नज़रिया है इस सब्जेक्ट पे, मतलब वही crypto एडवर्टाइजमेंट का सब्जेक्ट पे, India के जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है ऑन फाइनेंस उसके साथ साझा किया, उसके साथ बांटा है। When it was questioned about various crypto issues, जब इनसे बहुत सारी crypto इशूज के बारे में पूछा गया तो उसमें से एक ये भी इशूज है crypto एडवर्टाइजमेंट को लेकर जिनको कि इन्होंने साझा किया है स्टैंडिंग कमेटी, जो यहाँ पे बोला जा रहा है India के parliamentary standing committee on finance, finance के ऊपर में जो इंडियन पार्लियामेंट्री के स्टैंडिंग कमेटी है उसके साथ में। जैसा कि सूत्र से ये रिपोर्ट जो है खबर निकल कर आ रही है, जैसा कि पब्लिकेशन से मतलब आपको रिपोर्ट निकल कर आ रही है। अब यहाँ पर देखो तो इन्होंने एक डिटेल रिटर्न रिस्पॉन्स जो है कमेटी को सबमिट किया है, मतलब यहाँ तक अपना ओपिनियन रखा है, साथ ही साथ इस तरह के जो चीज़ें इन्होंने बोली इस पर एक डिटेल्ड में पूरा अच्छे से विधिवत लिखा हुआ रिस्पॉन्स जो है कमेटी को पेश किया है या फिर कमेटी को दिया है। अब यहाँ पर देखो तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिसको हम लोग फटाफट से कवर करते चलेंगे। तो Indian Ministry of Finance also asked SEBI to give its view on the crypto advertising guidelines published in February by the Advertising Standard Council of ASCI। यहाँ पर जो इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है इन्होंने SEBI से बोला या पूछा कि आप जो है अपना नज़रिया दीजिए crypto एडवर्टाइजिंग गाइडलाइंस को लेकर जो कि फरवरी में पब्लिश्ड हुई थी, किसके द्वारा, तो ASCI मतलब कि Advertising Standards Council of India के द्वारा हुई थी। तो SEBI ने यहाँ पे कथित तौर पे कुछ बातें हैं, कुछ स्टेटमेंट है जो कही है, जो कि नीचे में हम लोग देखेंगे यहाँ पे हाईलाइट करके। तो चलो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं हाईलाइट करता हूँ। हाईलाइट मैं इसलिए करता हूँ कि बहुत सारे लोग होते हैं जो वीडियो को भगा भगा के इधर उधर, मतलब वो सोचते हैं आठ दस मिनट का वीडियो है, दो मिनट में हम लोग सब समझ जाएंगे, बाकी तो खत्म। तो ऐसा नहीं होता है। अगर कोई वीडियो डिटेल में है, जैसे India के वीडियो अगर मैं डिटेल बता रहा हूँ तो ओवरव्यू आप समझ जाओगे, मुद्दा तो समझ ही जाओगे क्या मुद्दा है, बट बहुत सी जो डिटेलिंग है तो वो डिटेलिंग की थोड़ी कमी रह जाएगी बस, और कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अगर मैं हाईलाइट करता हूँ तो वो लोग को नज़र जरा जाएगा इस हाईलाइट पर, तो वो थोड़ा रुक के ठहर के देख सकते हैं, इसलिए मैं हाईलाइट करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो तो given that crypto products are unregulated, तो इन्होंने SEBI ने क्या कहा कि जो crypto प्रोडक्ट्स है वो अनरेगुलेटेड है। Prominent public figures including celebrities, sport merchants, sports sorry men ETC और their voice shall not be. अब आगे तो इन्होंने कहा कि crypto प्रोडक्ट्स जो है अनरेगुलेटेड है और जो प्रोमिनेंट पब्लिक फिगर्स है जैसे कि सेलिब्रिटीज, स्पोर्ट्समैन इत्यादि, और उनके जो आवाज़ है उनको यूज नहीं करना चाहिए एडवर्टाइजमेंट crypto प्रोडक्ट्स के करने के लिए। मतलब crypto की जो एडवर्टाइजमेंट होती है crypto प्रोडक्ट्स की, जैसे कि आपने देखा होगा वजीर एक्स वगैरह है, कॉइन डी है, हीरो वगैरह जो है, सेलिब्रिटीज जो है, इन सभी के प्रचार वगैरह करते हैं, ऐड आता है, तो उसी के लिए इन्होंने बोला है कि उनकी आवाज़ तक भी नहीं यूज होनी चाहिए इन तरह के एडवर्टाइजमेंट में।
तो अब ये बातें आई कि मतलब जैसे इन्होंने बोला कि भाई फरवरी में हम लोगों ने कुछ एडवर्टाइजिंग के गाइडलाइंस हम लोगों ने हम लोगों ने पेश किया था, उस पर आपको क्या कहना है, तो उस पर SEBI ने यह बात कही जो जस्ट अभी मैंने आपको यहाँ पे नीचे में पढ़ के बताया। तो चलो फ्रेंड्स थोड़ा और नीचे आते हैं। तो यहाँ पर मेनली ये बात ये है कि ये एडवर्टाइजमेंट को बैन कर, मतलब सॉरी पब्लिक फिगर को क्रिप्टो प्रोडक्ट को भारत के अंदर में एडवर्टाइज करने से बैन किया जा रहा है। बट न्यूज़ तो एटलीस्ट है crypto market से रिलेटेड और भारत से रिलेटेड। अगर एड पे इस तरह का कड़ा रुख अपनाया जा रहा है कि भाई जो भी क्रिप्ट क्रिप्टो के लिए जो एडवर्टाइजिंग कर रहे हैं, जो पब्लिक फिगर्स हैं, जो बड़े बड़े सेलिब्रिटीज हैं, अगर उन्हें करना भी है तो बहुत सारे कायदा कानून के साथ में करना है। तो आप समझ सकते हो यहाँ पे कहीं ना कहीं कड़ा रुख अपनाते हुए गवर्नमेंट आपको दिखने दिख रहा है भारत के अंदर में। तो हर चीज़ का कहीं ना कहीं से तार जुड़ा होता है जिसका पता बाद में चलता है। तो अभी फ़िलहाल ये देख लो कि कड़ा रुख यहाँ पे आ रहा है। आपको पुर्तगाल में टैक्स फ्री था, अब वहाँ पे टैक्स लगने जा रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें जो इस बार क्रैश आया है crypto market में, बहुत तरह के बदलाव, बहुत तरह के तरह के जो इम्पैक्ट है वो मार्केट पे डाल रहा है। तो चलो फ्रेंड्स अब यहाँ पर देखो तो सिक्योरिटी जो है, रेगुलेटर जो है, इन्होंने प्रपोज किया कि public figures be held liable for endorsing crypto products which could violate certain laws including the Consumer Protection Act. तो फ्रेंड्स यहाँ पे इन्होंने बोला कि इनको क्या होना चाहिए, तो लाइबल होना चाहिए क्रिप्टो प्रोडक्ट्स के एडवर्टाइजिंग को लेकर, जैसे कि जो कि सर्टेन लॉज को वायलेट कर सकता है और उसमें आपको कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट भी इंक्लूड है, उसे भी ये वायलेट कर सकता है, तो इसलिए इनको लाइबल होना चाहिए क्रिप्टो प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने के लिए। तो फ्रेंड्स अब मुझे नहीं लगता इसमें बहुत ज़्यादा, वैसे तो अब ये वाला लाइन तो ऐसे ही छोड़ दो, ये ये पुरानी बातें को बस यहाँ पे सब बताता है कि कैसे कैसे क्रिप्टो बिल पे काम हो रहा है। और यहाँ पर देखो तो ये आपको आ गया कि एक अप्रैल से जिस तरह से A S C I crypto guidelines है वो आ गया था कि ये क्या है, तो since this is a risky category, तो ए एस आई वही गाइडलाइन जो कि फरवरी से जैसे ऊपर हम लोग पढ़े थे, तो ये एक अप्रैल से जो है इफेक्ट में आया था। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जैसे कि जो आपको रिस्की कैटेगरी में अभी भी आता है, सेलिब्रिटीज और prominent personalities who appear in such advertisements must take special care. तो उनको क्या करना चाहिए, अगर वो एडवर्टाइजिंग करते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा जो है केयर करने की जरूरत है, मतलब लापरवाही ना हो, मतलब एकदम अच्छे से काम करे, इंश्योर करे कि that they have done their due diligence about the statement, कि उस स्टेटमेंट को लेकर उन्होंने अपने ड्यू डिलीजेंस को पूरी तरह से प्रकट किया है। साथ ही साथ जो क्लेम है वो उनके द्वारा एडवर्टाइजमेंट द्वारा पूरा अच्छे से बना हुआ है और किसी भी तरह से वो जो है कंज्यूमर को मिसलीड नहीं कर रहे हैं। मतलब जो भी कायदा कानून India के अंदर में है एडवर्टाइजिंग के लिए गाइडलाइन जो बना है क्रिप्टो के रिलेटेड, उसको भी उस उस लॉ को किसी तरह से ये वायलेट नहीं कर रहे हैं। इसको बड़े अच्छे से इनको केयर करके काम करना होगा, इसको बहुत अच्छे से इनको ध्यान रख के काम करना होगा। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा बहुत और है उसे बस पढ़ेंगे, पढ़ेंगे उसका काम खत्म। तो फ्रेंड्स देखा जाए यहाँ पर एडिशन में बस यही बचा हुआ है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि SEBI ने सजेस्ट किया कि फॉलोइंग जो स्टेटमेंट्स है A S C I disclaimer की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान देना, A S C I disclaimer की जो फॉलोइंग स्टेटमेंट है और भी बहुत सारे स्टेटमेंट है, उसमें कुछ एडिशन के लिए इन्होंने सजेशन दिया कि ये भी इंक्लूड करना चाहिए, ये भी शामिल करना चाहिए।
अब बोला जा रहा है कि क्रिप्टो प्रोडक्ट्स में डील करना मे लीड टू प्रोसिक्यूशन, वो एक तरह से जुर्म के तौर पे देखा जा सकता है या कुछ आपको मतलब गड़बड़ हो सकता है इधर उधर फॉर पॉसिबल वायलेशन। लेकिन ऐसे नहीं, वायलेशन जैसे होता है ना कि भाई बहुत सारे नियम है, अगर आप उस नियम के तहत काम करते हो तब तो ठीक है, आप लीगल काम कर रहे हो सही है। उस नियम को अगर वायलेट आप कर दिए तो आपसे जुर्म हुआ है, आपसे अपराध हुआ है। तो उसी तरह से एडवर्टाइजमेंट के दुनिया में भी कानून है, हर तरह के चीज़ के लिए कानून है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप जो क्रिप्टो प्रोडक्ट्स के लिए डील करते हो या फिर एडवर्टाइजमेंट करते हो तो उसमें अगर आप किसी तरह से प्रोसिक्यूशन होते हुए किसी तरह से लापरवाही होती है, गड़बड़ होती है, तो वो क्या होगा कि एक तरह से इंडिया के लॉज के वायलेशन के तौर पे देखा जाएगा या संभवतः वायलेशन हो जाएगा आपसे। अब वो कौन कौन सी लॉ है, तो यहाँ पर देखो फेमा है, B U D S BUDS act है और आपको पी एम एल ए है और यहाँ पे ई टी सी, मतलब कि इस तरह के और भी छोटे मोटे बहुत सारे कानून हैं जो कि आप वायलेट कर सकते हो। और वायलेट करने के बाद से आपको पता है कि आपको उसके लिए हर्जाना, जुर्माना और या जो भी पनिशमेंट होगा वो आपको करना पड़ सकता है। तो अब मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ये फ्रेंड्स थी प्रपोजल, ये सिर्फ और सिर्फ प्रपोजल थी। अभी ये इंडिया में ऐसा नहीं है कि इनको बैन कर दिया गया। ये प्रपोजल SEBI ने अभी हाल में उनकी कमेटी के साथ बैठक में इन्होंने फाइनेंस मतलब जो टीम है, कमेटी है, उसके साथ अपना नज़रिया जो है साझा किया है। और हो सकता है आने वाले टाइम में इसको अप्रूव कर दिया जाए, इसके बारे में पूरे अच्छे से छानबीन करके, तब जाके जो इंडिया के अंदर में जितने भी सेलिब्रिटी हैं वो क्रिप्टो के ऊपर में एडवर्टाइजिंग ना कर पाएँ। लेकिन अभी ये सिर्फ और सिर्फ प्रपोजल है। तो चलो फ्रेंड्स, आई होप आपको मैंने हमेशा की तरह इस वीडियो को भी, मतलब इस वीडियो के अंदर में भी इस न्यूज़ को बखूबी अच्छे से अपने तहत समझाने की कोशिश की होगी। थोड़ी बहुत अगर गलती हुई होगी तो उसके लिए सॉरी। तो चलो फ्रेंड्स, इस वीडियो को फटाफट से लाइक करो, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।